तो देखो Excel तो हमेशा खुद को अपडेट करता ही रहता है। क्या आप भी खुद को अपडेट करते हो? बिल्कुल, आपको भी खुद को अपडेट करना चाहिए और यही हमारे इस वीडियो का उद्देश्य है। देखो Excel ने 2024 में पिछले ही महीने कुछ फार्मूलों को अपडेट किया है और वो अपडेट फार्मूले आपको भी ज़रूर पता होने चाहिए क्योंकि वो घंटों का काम मिनटों में कर सकते हैं। तो बिना कुछ देर किए चलिए शुरू करते हैं। मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं mybigguide स्मार्ट क्लास में और इस चैनल पर हमेशा आपके लिए बहुत ही यूजफुल वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त वीडियोज़ आने वाले हैं। और अगर पुराने वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हैं, वहाँ से जाके देख लीजिए। ज्ञान का महासागर है, जल्दी से डुबकी लगाइए। तो हम आ जाते हैं अपने पहले फार्मूले पे। पहली शीट जो आप मेरे सामने देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने सीरियल नंबर लिखा है, प्रोडक्ट डाले हैं, प्राइस डाले हैं और नीचे अगर आप देखेंगे तो बीच में एक एरर है। अब हमारे Excel की शीट में कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई ना कोई एरर बीच में आ जाता है। ये तो यहाँ पे तो 10 एंट्री मैंने कर रखी है, अगर 100 एंट्री हो, 200 एंट्री हो, 500 एंट्री हो और एरर बीच में आ गया तो आपका जहाँ भी आपने फार्मूला लगाया होगा कैलकुलेट करने के लिए वो डिस्टर्ब करेगा और आपको एरर मिल भी नहीं रहा है, आप ढूंढ रहे हैं नहीं मिल रहा है। तो ऐसे में एक फार्मूला है जो एरर को इग्नोर करते हुए भी आप जो भी सम करना चाहेंगे, चाहे एवरेज करेंगे, मिनिमम निकाल रहे हैं, मैक्सिमम निकाल रहे हैं, कोई भी फार्मूला आपका बढ़िया तरीके से काम करेगा। और ये एक नया अपडेटेड फार्मूला है जो Excel ने अपडेट किया है। इसको लगाना बड़ा आसान है। इसके लिए आपको यहाँ पे लगाना है बराबर का निशान और टाइप करना है एग्रीगेट। एग्रीगेट फार्मूला आपको यहीं पे मिल जाएगा। स्पेलिंग देख लीजिए, A double G R E G A T E, ठीक है। एग्रीगेट फार्मूला जैसे टाइप करेंगे और ब्रैकेट ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक लंबी सी लिस्ट मिल जाएगी। अब देखो, जैसे मैं लिस्ट नीचे तक स्क्रॉल कर रहा हूँ तो टोटल 19 चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। पहला एवरेज है, काउंट है, काउंटा है, मैक्स है, मिनिमम है, प्रोडक्ट है, ऐसे करके पूरी एक लिस्ट है। अब मान के चलो मुझे इसका पूरी जो लिस्ट यहाँ पे दी गई है उसका टोटल निकालना है। तो पहले तो हम टोटल निकाल देते तो डायरेक्ट सम कर देते। मैं एक बार आपको करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे अगर बराबर लगाऊंगा, सम टाइप करूँगा और यहाँ से ये लिस्ट अगर सेलेक्ट करूँगा, ब्रैकेट बंद करके एंटर करूँगा तो यहाँ भी एक एरर आ जाएगा, लेकिन एग्रीगेट से ही नहीं आएगा। तो मैं यहाँ एग्रीगेट टाइप करता हूँ। उसके बाद मुझे करना क्या है, देखो सम करना है, मिनिमम करना है, मैक्सिमम करना है, उसका नंबर यहाँ पे उसके सामने दिया गया है। अब मैं यहाँ से नंबर को टाइप कर दूंगा। तो मैंने 9 नंबर टाइप किया। उसके बाद जैसे मैं एक कॉमा लगाऊंगा वैसे यहाँ पे मुझसे छः सात ऑप्शन और पूछे जाएंगे कि भाई आप को जो सम करना है उसमें कहीं कोई एरर आ रहा है क्या, कहीं और कोई दिक्कत आ रही है, तो यहाँ यहाँ पे आप पढ़ लेंगे।
Ignore nothing, ignore hidden rows, ignore error values, ignore hidden rows and error values, ऐसे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आएंगी। तो आप क्या करना चाह रहे हो, तो आप यहाँ से, क्योंकि अब हमको एरर वैल्यू जो है वो इग्नोर करनी है, हम यहाँ पे कोमा लगा के सिक्स टाइप कर देंगे, फिर लगाएंगे कोमा और यहाँ से ये जो पूरी रेंज है उसको सेलेक्ट करके ब्रैकेट बंद करेंगे और एंटर कर देंगे, तो जो हमारा टोटल है वो हमको मिल जाएगा। इसी तरह से अगर यहाँ पे एक रो एक्स्ट्रा होती तब भी ये हमको टोटल बड़े आसानी के साथ में दे देता। आपको बस यही फार्मूला यहाँ पे इस्तेमाल करना है। एक बार और मैं लगा के दिखा देता हूँ ताकि अच्छे से आपकी समझ में आ जाए। इसे मैं डिलीट कर दूंगा, बराबर का निशान लगाऊंगा, एग्रीगेट टाइप करूंगा। अब एग्रीगेट टाइप करते ही जैसे आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी। लिस्ट में काउंट, काउंटा, मैक्स, मिनिमम ये आएगा। नंबर आपको नोट कर लेना है, तो सम करना है तो सम का नंबर नाइन है, कॉमा लगाएंगे। फिर आपको क्या चीज़ इग्नोर करनी है, एरर वैल्यू इग्नोर करनी है, रॉज इग्नोर करनी है, या आपको हाइड रोज इग्नोर करनी है, एरर का कोई और यहाँ पे ऑप्शन है वो इग्नोर करना है, तो उसका नंबर यहाँ पे देख लीजिए। उस नंबर को आपको सिंपल यहाँ पे टाइप कर देना है, उसके बाद कॉमा लगाना है और फिर जो आपका टेबल अरे है वो सेलेक्ट कर लेना है, ब्रैकेट बंद करना है और एंटर कर देना है, आपका काम हो गया। तो अगर ये फार्मूला आपके थोड़ा सा भी काम का आपको लगा हो तो फार्मूला नोट कर लेना और कमेंट करके बताना कि ये जो नया फार्मूला है ये आपको कैसा लगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले फार्मूले की तरफ। यहाँ पे आ जाता है रैंड अरे। हम कहीं जब Excel की शीट में कोई हमको रैंडम नंबर डालना होता था तो हम रैंड बिटवीन का इस्तेमाल करते थे। मैं आपको दिखा देता हूँ रैंड बिटवीन, ठीक है। अब रैंड बिटवीन क्या करता था, आपको एक टॉप नंबर देना होता था, एक बॉटम नंबर देना होता था। मैं आपको टाइप करके दिखा दूँ, जैसे मुझे दस से लेके सौ तक के नंबरों की ज़रूरत है, ठीक। मैंने यहाँ पे लिखा और एंटर कर दिया। अब यहाँ पे 51 नंबर आ गया। अब मुझे इस तरह से पूरा एक पैकेज में वो सारे नंबर लिखने हैं, तो मुझे बड़ी समस्या आती थी उसको लिखने में कि पहले मैं इधर स्क्रॉल करूँगा उसको, फिर इधर स्क्रॉल करने के बाद फिर यहाँ पे ले जाऊँगा, फिर इधर स्क्रॉल करूँगा, तब ये पूरी सीरीज़ बनती थी। लेकिन अभी यहाँ पे क्या हो गया है, यहाँ पे एक फार्मूला हमारे पास आया है रैंड अरे के नाम से। तो रैंड अरे फार्मूला क्या करेगा, हमको एक ही बार में उसको बता देना है कि हमको दस रो चाहिए, दस कॉलम चाहिए और ये फिगर चाहिए, ये वाली फिगर चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक तुम टाइप करके दे दो। तो जैसे हमने यहाँ पे किया है, मैं आपको एक और बार करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे नीचे ही मैं बनाऊंगा, यहाँ पे बराबर का निशान लगाएंगे, रैंड अरे टाइप करेंगे। रैंड अरे में सबसे पहले हमसे पूछ रहा है कितने रॉ चाहिए, तो मान के चलो हमें पाँच रॉ चाहिए। उसके बाद ये हमसे पूछ रहा है कितने कॉलम चाहिए, तो हमको पाँच कॉलम चाहिए या हमको मानो आठ कॉलम चाहिए। फिर हम कॉमा लगाएंगे। फिर मिनिमम नंबर आपका कौन सा होना चाहिए, तो हमने यहाँ पे लिखा दो मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम नंबर कितना होना चाहिए, एक हज़ार मैक्सिमम नंबर होना चाहिए। उसके बाद आप कॉमा लगाएंगे। अब देखो कॉमा लगाने के बाद आपको यहाँ पे एक चीज़ समझनी है, आप आगे अगर फॉल्स सेलेक्ट करते हो या फॉल्स टाइप करते हो तो डेसिमल नंबर्स में भी आपका जो फिगर्स हैं वो आ सकती हैं, और अगर आप ट्रू टाइप करते हो तो फिक्स्ड आएगा आपका 98, 97, 3, 5, 7 इस तरह के नंबर आ सकते हैं, लेकिन डेसिमल प्लेसेस में नहीं आते। अगर डेसिमल प्लेसेस में चाहिए तो फॉल्स को सेलेक्ट कर लो। और यहाँ पे भी आपको क्या करना है, थाउज़ेंड की जगह थाउज़ेंड पॉइंट फाइव या ऐसा कुछ आप लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे दोबारा से लिखता हूँ रैंड अरे एंड यहाँ पे रॉ डाल देता हूँ पाँच, कॉलम डाल देता हूँ आठ, मिनिमम नंबर दो, मैक्सिमम नंबर थाउज़ेंड और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉल्स। पहले फॉल्स लिख के दिखाता हूँ, ब्रैकेट बंद करूँगा और एंटर करूँगा। देखो डेसिमल प्लेसेस में मेरे पास आ गया, आपको समझ आ गया। अगर मैं यहाँ पे ट्रू लिख देता फॉल्स की जगह इसी फॉर्मूले में, तो देखो क्या होता। मैंने ट्रू लिखा, एंटर किया, अब देखो फिक्स कंडीशंस आ रही है मेरे पास में। अब डेसिमल प्लेसेस में मेरे पास कोई भी रैंडम नंबर जनरेट होके नहीं आ रहा है। तो कितना सिंपल है। पहले आप रैंड बिटवीन की मदद से ये नहीं कर सकते थे, लेकिन अब इन्होंने एक ही बार में ये सारी लंबी चौड़ी लिस्ट आप बना सकते हो। एक बार और आपको मैं बना के दिखा देता हूँ, बहुत सिंपल है। रिपीट करेंगे हम एक बार, यहाँ पे बराबर लगाएंगे, रैंड अरे टाइप करेंगे, रॉ की काउंटिंग देंगे तो हम इस बार दस लेते हैं और कॉलम की काउंटिंग देंगे तो इस बार हम बारह लेते हैं। मिनिमम नंबर हम लेते हैं एक, मैक्सिमम नंबर लेते हैं हंड्रेड, कॉमा लगाएंगे एंड यहाँ पे अब हम लिखेंगे फॉल्स, ठीक, डेसिमल्स में, एंड ब्रैकेट बंद करेंगे और एंटर करेंगे तो देखो लास्ट वाले आप देख रहे हो तो मेरे पास डेसिमल्स भी आ गए। अब और डेसिमल्स आपको बढ़ाने हैं तो यहाँ से सेलेक्ट करो इसको और इस तरह से बढ़ा लो। देखो डेसिमल्स में मेरे पास रैंडम नंबर जनरेट होके आ गए। अगर यहाँ पे ट्रू लिख देते तो ये डेसिमल्स में नहीं आते। ये मैंने ट्रू लिखा, एंटर किया और अब मेरे पास जो नंबर आए हैं वो फिक्स आए हैं। तो इस तरह से आप ये जो फार्मूला है ये यूज़ कर सकते हो रैंड अरे। इसके बाद आपको एक और गजब फार्मूला बताता हूँ। वैसे है तो ये पुराना आ, लेकिन आपको अब समझा रहा हूँ कि हम बहुत सारी जगह पर ना रनिंग टोटल निकालते हैं कि आप यहाँ पे देखोगे कि मेरी यहाँ पे सेल्स आ रही है तो पहले आ, पवन की सेल मान के चलो इतनी है, तरुण की सेल इतनी है, रोहित की इतनी है। तो जब मैं इसका रैंडम निकालूँ मुझे पता चल जाए कि तरुण और रोहित ने कितनी की या पवन तरुण रोहित ने कितनी की, तो यहाँ पे इन तीनों का लगातार टोटल आता चला जाए। तो ये निकालना बहुत आसान है, बहुत शॉर्ट इसका एक फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको सम लिखना है बराबर लगा के। सम आप लिखेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब हमको इसी में ना इसी को जोड़ना है, तभी तो पहला वाला आएगा ना रनिंग टोटल, तो हम पहले इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे डबल कोट लगाएंगे और फिर दोबारा से ई टू लिख देंगे। अब ई टू और ई टू तो हमने लिख दिया, अब डबल ब्रैकेट को हमने बंद किया। अब यहाँ पे ये जो ई टू लिखा है ना इसको हम लॉक कर देंगे। तो लॉक करने के लिए जब आप सेल को लॉक करते हैं तो एफ फोर प्रेस करेंगे तो देखेंगे कि आप दोनों जगह पे डॉलर का जो आइकन है वो आ जाएगा, ई के सामने भी आ जाएगा और टू के सामने भी आ जाएगा। इसके बाद आप एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद जैसे आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे या खींचेंगे तो देखो रनिंग टोटल आ गया। यहाँ पे आप पहले देखोगे पहले में एक ही आ रहा है क्योंकि हम यही कॉलम जोड़ रहे हैं, दूसरे वाले में हम पहला और ये वाला कॉलम जोड़ रहे हैं तो तीन आ गया। इस वाले सेल में हम ये वाला और ये वाला कॉलम जोड़ रहे हैं तो छः आ गया।
ये वाला जो टोटल है वो ये वाला और ये वाला कॉलम जोड़ रहे हैं तो दस आ गया। इस तरह से पीछे वाले जो टोटल है उसको जोड़ते हुए आगे रनिंग टोटल हमारा नीचे तक, जितना लंबा आप निकालना चाहेंगे उतना लंबा आप रनिंग टोटल निकाल सकते हैं। और बहुत सारे लोगों के साथ में ये प्रॉब्लम आती है कि उनको रनिंग टोटल निकालना होता है Excel की शीट में और वो नहीं निकाल पाते। ये तरीका आपको इस्तेमाल करना है। अब आइए बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पे मैं आपको sumif फॉर्मूले की मदद से ना यहाँ पे अलग अलग जो पेमेंट टाइप दे रखे हैं उनको अलग अलग इस तरह से निकालना भी सिखाने वाला हूँ। और यहाँ मैंने एक नई टेक्निक इस्तेमाल की है, आपको भी मैं बताऊंगा कि आपको आ, कैसे ये यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देखो कि मेरे फॉर्मूले के अंदर आप देख रहे हो sumif लिखा है, उसके बाद कैश लिखा है, उसके बाद एफ थ्री सेलेक्टेड है, फिर टोटल सेलेक्टेड है। आमतौर पे हम यहाँ पे अरे सेलेक्ट करते हैं या जो रेंज होती है वो सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी रेंज को एक नाम दे दिया है जिसकी मदद से मैं यहाँ पे कैश, ऑनलाइन और चेक से आने वाले पेमेंट का अलग अलग टोटल कर पा रहा हूँ। तो पहले मैं इसी वाले को नीचे यहाँ पे ले लूँगा और यहाँ पे इस तरह से ब्रैकेट बना लूँगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं, क्योंकि हमको जब sumif करना होता है तो sumif में हम बताते हैं कि भाई ये वाला एक जो आपको कॉलम है ये लेना है और एक ही कॉलम ये लेना है, उसके आधार पे आपको ये वाली जो वैल्यू है उसको सेलेक्ट करते हुए सम करना है। ठीक है, हमने ये वाली जो वैल्यू दी है इसको छांटते हुए सम करना है। तो हम यहाँ पे नॉर्मल sumif लगाएंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे sumif। सो sumif लिखते ही अब ये पूछेगा रेंज क्या है आपकी, तो हमने यहाँ पे ये जो कैश वाली रेंज है ये सेलेक्ट की। ठीक है, उसके बाद ये हमसे कहेगा क्राइटेरिया क्या है, आप क्या क्राइटेरिया रखना चाह रहे हो इस वाले रेंज में से। तो हमारा क्राइटेरिया है कैश का हमको यहाँ पे सम निकालना है। तो क्राइटेरिया हम यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं और ये वाले कॉलम को हम सेलेक्ट भी कर सकते हैं। स्पेलिंग सेम होनी चाहिए, बस ये ध्यान रखना है। तो हम यहाँ पे ये कॉलम सेलेक्ट कर लेंगे। क्राइटेरिया हम, हमारा हो गया कैश। उसके बाद सम रेंज क्या है, तो सम रेंज हमारी ये है। अब देखो इस वाले जो पूरी रेंज हमने दी है इसमें से क्या निकालना है क्राइटेरिया के तौर पे कैश, और यहाँ पे क्या निकालना है टोटल। अब देखो यहाँ पे जैसे मैंने ये दोनों रेंज सेलेक्ट करी तो कैश और टोटल अपने आप आ गया। आप जैसे ब्रैकेट बंद करोगे और एंटर करोगे तो ये इन दोनों में से सम निकाल के यहाँ आपको दे देगा। लेकिन ये कैश और टोटल आया कैसे, मैं आपको बताता हूँ कैसे आया। हमने ये जो रेंज सेलेक्ट कर रखी थी इसको हमने राइट क्लिक किया था और यहाँ से हमने जो डिफाइन नेम वाला ऑप्शन है उसको सेलेक्ट किया था। अब यहाँ पे हमने एक नाम दे दिया था इसका, तो हमने यहाँ पे पेमेंट टाइप कर दो या कैश कर दो, जो आपने नाम देना चाहो वो इसका नाम दे दो। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं टाइप। ठीक है, हमने इसको एक नाम दे दिया और यहाँ से हमने इसे कर दिया ओके। अब इसका पूरी रेंज का नाम आ गया टाइप और इस वाली पूरी रेंज का नाम हम डाल देते हैं कैश। राइट क्लिक करेंगे, डिफाइन नेम पे जाएंगे और यहाँ पे नाम देते हैं कैश। ठीक, और ओके कर दिया। कैश टू करके कर देते हैं एंड ओके कर देते हैं। अब देखो मैं यहाँ पे ऑनलाइन वाले पेमेंट में आपको लगा के दिखाता हूँ, बराबर का निशान लगाऊंगा sumif टाइप करूँगा, ब्रैकेट को बंद करूँगा, ब्रैकेट को ओपन करूँगा और यहाँ से रेंज के तौर पे मैं लिखूँगा टाइप, ठीक है, क्योंकि मैंने पहले ही उसको नाम दे दिया। अब जैसे मैं टाइप यहाँ पे लिखूंगा वैसे रेंज मेरी अपने आप सेलेक्ट हो जाएगी। फिर कॉमा लगाऊंगा, फिर क्राइटेरिया के तौर पे मैं ऑनलाइन को सेलेक्ट करूंगा, फिर सम रेंज के तौर पे मैं कैश टू जो मैंने दूसरी रेंज बनाई थी उसको लिखूंगा, ठीक है। ये दूसरी रेंज मैंने आपके सामने बनाई थी, ब्रैकेट को बंद करके जैसे मैं एंटर करूंगा तो देखो दूसरे वाले का भी सम आ जाएगा। अब सिंपल आप इसको पकड़ के नीचे ड्रैग करेंगे तो तीनों का टोटल यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो इस तरह से आप sumif फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। पर्टिकुलर नेम रेंज बनाकर, पर्टिकुलर नाम देकर भी आप कहीं भी जहां भी आप चाहें वहां इन रेंज का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको रेंज सेलेक्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि अगर आपको टेक्निकल नॉलेज हो तो आपकी ज़िंदगी कितनी आसान हो सकती है, कैसे आप घंटों के काम को मिनटों में कर सकते हैं। तो अगर आप भी इस तरह से कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, कंप्यूटर की हर विधा में, तो ये वीडियो तो सिर्फ एक ट्रेलर है। अगर आप कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो आप हमारे ये twenty two in one professional computer course कर सकते हैं। ये एक Pendrive Course है जो आपको ऑफलाइन फॉर्मेट में मिलेगा, जिसके अंदर बाईस प्रोफेशनल कोर्स हैं, प्रैक्टिस फाइल हैं, पीडीएफ नोट्स हैं और ढेर सारे फ्री गिफ्ट्स आपको मिलने वाले हैं। इन टोटल अगर कीमत मैं आपको बताऊं तो सत्तर रुपए से कम में भी एक कोर्स आप कर पाएंगे, वो भी घर बैठे, वो भी बिना इंटरनेट के। तो बिल्कुल भी देर मत करिए, इस नंबर पे कॉल करिए और हमारे टीम मेंबर मनोज और तरुण से बात करिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट पे दिए गए लिंक पे क्लिक करके कोर्स ज्वाइन करिए। समर वेकेशन में अभी इस कोर्स पे अस्सी परसेंट ऑफ चल रहा है। अब आ जाते हैं अपने अगले एक और नए फॉर्मूले के ऊपर और यहाँ पे हमारा जो नया फॉर्मूला है वो है वाप कॉलम और वाप रॉ। ये एक बड़ा ही गजब का और बड़े ही काम का फॉर्मूला मुझे लगा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं ये हटा देता हूँ। वैसे दोनों फार्मूले एक ही जैसे हैं, लेकिन इसको समझ लो, ये बहुत काम का फार्मूला है। यहाँ से ये भी हटा देता हूँ। देखो यहाँ पे मेरे पास ना एक लिस्ट है। अब इस लिस्ट में सारे जो नाम है वो सीधे सीधे लिखे हैं और अभी अगर आपसे बोला जाए कि भाई पांच नाम यहाँ लिख दो उठा के ऐसे, फिर ये पांच इसके बाद के यहाँ पे लगा दो, फिर इसके बाद के जो पांच है वो यहाँ पे लगा दो, तो आप एक एक करके लगाओगे। लेकिन इस वाले फॉर्मूले से आप एक ही बार में ये वाला सारा काम कर सकते हो। तो इसमें आपको बहुत ही सिंपल एक फार्मूला लगाना है, वाप कॉलम बराबर आप टाइप करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे लिखेंगे वार कॉलम। अब यहाँ पे जैसे ही फार्मूला आप टाइप करेंगे तो ये पूरी की पूरी लिस्ट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है, जितनी भी लिस्ट को आपको इस तरह से लिखना है। तो मैंने यहाँ अजय तक सेलेक्ट कर लिया, फिर कॉमा लगाएंगे। अब कितने आप कॉलम में उसको वाप करना चाहते हो, कितनी कॉलम में डिवाइड करना चाहते हो, वो टाइप कर दो। तो मैं यहाँ पे छः लिखूंगा, एक बार में ऐसे करके छः आए, ब्रैकेट को बंद करूंगा और एंटर करूंगा। देखो एक बार में यहाँ पे छः आ गए, एक दो तीन चार पाँच छः, और छः के बाद ये यहाँ पे दोबारा से कट गया, फिर कट गया, फिर कट गया और नीचे से उठा उठा के वो यहाँ पे रखता जा रहा है। कितना आसान हो गया। अभी यहीं पे आपको ये करना होता कि भाई छः नहीं लेने, मुझे यहाँ पे तीन लेने हैं, तो तीन आप टाइप करेंगे और जैसे ही तीन टाइप करेंगे वैसे ही ये तीन तीन के पार्ट में डिवाइड हो जाएँगे। अगर तीन की जगह आप चाहते कि यहाँ पे पाँच आ जाता तो पाँच आप टाइप करेंगे, पाँच के पार्ट में डिवाइड हो जाएँगे। तो एक सेकंड के अंदर Excel ने हमारा काम कितना आसान कर दिया। ये काम अगर वैसे करना होता तो बहुत कठिन होता। ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट आते हैं हमारे पास में, सरकारी ऑफिसों में तो अधिकतर आते हैं कि लिस्ट होती है कि भाई ऐसे करके इनको टाइप कर दो, तो ऐसे टाइप करने में बहुत सारी परेशानी आती है। तो मुझे लगता है कि ये फार्मूला आपके बहुत काम आया होगा। इसी तरह से हमारा आता है वार्प रॉ के नाम से, उसको भी आप ऐसे बना सकते हो। तो यहाँ पे भी वो फार्मूला भी सेम ऐसे ही काम करता है। तो यहाँ पे आप टाइप करेंगे वार्प रॉ एंड अब आपको रॉज में लेना है तो आप सबसे पहले लिस्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे और लिस्ट सेलेक्ट करने के बाद कॉमा लगाओगे, यहाँ पे दो या तीन टाइप करके ब्रैकेट बंद कर दोगे। तो अब देखो ये रॉ में आ गए। पहले वो ऐसे कॉलम में लगा रहा था, अब ऐसे करके उसने रॉ में हमको तीन रॉज में ये जो सारे आ, नाम हैं वो टाइप करके दे दिए। तो अगर ये फार्मूला आपको ज़रा सा भी काम का लगा हो तो नीचे कमेंट करके बताना कि सर बहुत काम का फार्मूला है और हमको कहीं ना कहीं इस फार्मूले की ज़रूरत पड़ती रहती है। आपकी कमेंट को मैं ज़रूर लाइक करूँगा और उसको पिन भी कराऊंगा। अगर आप जेन्युइन आपका एक ऐसी प्रॉब्लम मैंने अगर यहाँ पे सॉल्व की है या Excel ने सॉल्व की है और अच्छे से समझ में आया है तो उसको पिन भी कराऊंगा। इसके बाद में यहाँ पे जो हमारा अगला जो फार्मूला है वो है textjoin. वैसे तो textjoin करने के लिए मैंने बहुत सारे अलग अलग फार्मूले बताए हैं, लेकिन एक नई चीज़ है, थोड़ा सीख लेंगे, आपके कहीं ना कहीं काम आएगा, क्योंकि सीखना कभी बेकार नहीं जाता है। मेरा मानना है कि आप जब भी ज़िंदगी में कुछ भी सीखते हैं तो कहीं ना कहीं ज़रूर आपके काम आता है। तो textjoin जो फार्मूला है वो दो टेक्स्ट को ज्वाइन करने के लिए बनाया गया है, एक नया फार्मूला है और समझ लीजिए कि कैसे काम करता है। यहाँ पे हमने एक लिस्ट बनाई है जिसमें नेम है, प्रोडक्ट है, स्टेट है और कोड है, और हमको मान के चलो कि दो जो टेक्स्ट है वो ज्वाइन कराने हैं आपस में। वैसे तो हम कंट्रोल ई से भी करा लेते थे, वैसे तो और फार्मूले भी हैं, लेकिन ये एक नया फार्मूला है, इसको समझ लीजिए। तो यहाँ पे आ, हमने ये लिया, उसके बाद फिर, फिर हमको सी पी यू टाइप करना था, उसके बाद में मान के चलो हमें और कोई चीज़ टाइप करनी थी। कई सारे टेक्स्ट आप एक साथ में इस फार्मूले की मदद से ज्वाइन करा सकते हैं। दो ही नहीं, दो के आगे आप जितने भी टेक्स्ट लेना चाहो वो सारे के सारे ज्वाइन हो जाएंगे। बड़ा सिंपल तरीका है, आपको यहाँ पे लगाना है बराबर का निशान, टाइप करना है textjoin, उसके बाद में यहाँ पे आपको डबल कोट लगाना है, एक स्पेस दे देना है। अब डबल कोट के अंदर आप जो भी चीज़ लिख देंगे यहाँ पे, वही चीज़ दोनों टेक्स्ट के बीच में आ जाएगी। जैसे मैं यहाँ पे डैश लिख दूंगा, या फिर यहाँ पे मैं स्टार लगा दूंगा, या फिर यहाँ पे मैं स्पेस छोड़ दूंगा, तो वो जो टेक्स्ट हम दो टाइप कर रहे हैं उनके बीच में वो स्पेस भी आपको दिखाई दे जाएगा। आपको बीच के गैप में क्या डालना है दोनों टेक्स्ट के। तो यहाँ पे मैं खाली अभी स्पेस छोड़ देता हूँ, उसके बीच में आपको अलग अलग चीज़ें भी डाल के दिखाऊंगा। इसके बाद में एक कॉमा लगाना है, फिर इग्नोर एम्प्टी स्पेस आपको छोड़ना है, एक कॉमा और लगाना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको टेक्स्ट के आपको नंबर देते चलने हैं कि कौन सा टेक्स्ट छोड़ना है। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फिर तरुण, फिर कॉमा लगाऊँगा, फिर मॉनिटर, फिर ये वाला कॉलम और फिर ये वाला कॉलम, मैंने चारों ले लिए। ब्रैकेट को बंद किया और एंटर कर दिया। तो देखो अभी यहाँ पे चारों ऐसे करके आ गए। अब इन सब के बीच में मुझे एक ही बार में अगर डैश लगाना होता तो यही फॉर्मूला देखो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, ये खाली जो एरिया दिया है मैं यहाँ पे डैश लगा देता, तो देखो चारों के बीच में डैश आ गया। अगर इसी के बीच में मुझे स्टार लगाना होता, यहीं पे तीन चार स्टार लगाने होते, तो इस तरह से मैं टाइप कर देता। अगर इसी के बीच में मुझे यहाँ पे अंडरस्कोर लगाना होता या ज़ीरो लगाने होते तो मैं ज़ीरो टाइप करता और एंटर कर देता, तो इस तरह से ज़ीरो आ जाते। यानी यहाँ इस स्पेस के अंदर आप जो भी चीज़ें भर देंगे, मान के चलो यहाँ पे अंडरस्कोर एक लाइन में डाल देता तो ये इस तरह से बन जाता है। यानी कहीं पे आपको अगर कुछ इस तरह का लिखना है तो आप लिख सकते थे। तो textjoin formula मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा फार्मूला है और मैं इसको नीचे पकड़ के इस तरह से ड्रैग कर दूंगा तो सारे के सारे जितने भी टेक्स्ट हैं वो ऐसे ही इसी फॉर्मेट में यहाँ पे आ जाएंगे। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो के अंदर बताए गए जितने भी फार्मूले मैंने अभी आपको समझाए हैं वो आपके ज़रूर काम आए होंगे और आगे भी इसी तरह के फार्मूले मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा, जिससे आपका जो डेली का काम है वो बहुत आसान हो जाए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।